Hello friends, in this video we will discuss about Sultanate period that is varies from 1206 AD से लेकर 1526 एडी तक। तो देखिए लास्ट वीडियो में हमने क्या शुरू किया था, मिडाइवल इंडिया, मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत के शुरू में ही हमने क्या पढ़ा, अर्ली मिडाइवल पीरियड, मतलब पूर्व मध्यकालीन भारत। इसका टाइम पीरियड कितना था, 650 एडी से लेकर 1206 एडी तक। ठीक है, तो इसमें हमने सबसे पहले पढ़ा था अर्ली मिडाइवल पीरियड के टाइम पे नॉर्थ इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में कौन से राजा शासन कर रहे थे, राजपूत। कौन शासन कर रहे थे, राजपूत। तो नॉर्थ इंडिया में राजपूत पीरियड चल रहा था। इसी के कंटेम्प्रेरी South india में क्या चल रहा था, South india में चल रहा था ये चोल एम्पायर। कौन सा, चोल एम्पायर। इन सब के बाद, इन सब के बाद कौन सी, कौन सा पीरियड आया, sultanate period. कौन सा पीरियड, sultanate period, 1206 से लेकर 1526 एडी तक। sultanate period में सबसे पहले आया दिल्ली सल्तनत। मतलब पहले ये इंडिया में अर्ली मिडाइवल पीरियड का टाइम चल रहा था, पूर्व मध्यकालीन भारत। उसके बाद दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई। दिल्ली सल्तनत की स्थापना कैसे कैसे हुई, इन पे सबसे पहले किसने अपना शासन स्थापित किया, दिल्ली की स्थापना किसने करी, तो ये सब हम इस दिल्ली सल्तनत में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं the background of Delhi सल्तनत, मतलब दिल्ली सल्तनत की स्थापना के पीछे क्या-क्या बैकग्राउंड रहा। सबसे पहले देखिए फर्स्ट मुस्लिम आक्रमण, मतलब फर्स्ट मुस्लिम इन्वेजन। सबसे पहले मुस्लिम आक्रमण हुआ, कौन सा, किसने किया, मोहम्मद बिन कासिम ने। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 एडी में सबसे पहले इंडिया पर आक्रमण किया। Muhammad bin Qasim invaded India in 712 AD and conquered Sindh. Muhammad bin Qasim ने 712 एडी में इंडिया पर आक्रमण किया और सिंध को जीत लिया। जब उसने सिंध को जीता ना, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सिंध पर कौन शासन कर रहा था, कौन शासक था सिंध का, दाहिर। कौन था, Dahir. Which became the province of Umayyad Khilafat, और जो उमायद खिलाफत का प्रोविंस प्रांत बना दिया गया, किसको, सिंध को। ठीक है, तो इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट देखिए क्या होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कैसे बनता है। एक चचनामा नामक पुस्तक है, चचनामा, वो किसने लिखी थी, अली अहमद ने। इस पुस्तक में इस आक्रमण का जिक्र किया गया है, इस पुस्तक में इस आक्रमण का जिक्र किया गया है। कई बार क्वेश्चन आता है सिंध विजय का जिक्र, सिंध विजय का जिक्र कहाँ किया गया है, चचनामा में। या सिंध पर आक्रमण कब किया गया था, 712 एडी में। किसने किया था, मोहम्मद बिन कासिम ने। जो ये मोहम्मद बिन कासिम था ये अरबी था, कौन था, एक अरेबियन था। ठीक है, नेक्स्ट आता है फर्स्ट तुर्क इन्वेजन। फिर तुर्कों ने आक्रमण किया इंडिया पर, मोहम्मद बिन कासिम ने आक्रमण किया, उसको अपने प्रांत में मिला लिया, बस इसका इतना ही था। फिर इंडिया पर तुर्की आक्रमण हुआ, फर्स्ट तुर्क इन्वेजन, मोहम्मद गजनवीज इन्वेजन, 998 से लेकर 1030 एडी तक। ठीक है, तो सब ये क्वेश्चन आ सकता है, सबसे पहले तुर्क इन्वेजन किसने किया, तुर्की आक्रमण मोहम्मद गजनवी ने। कब किया, नौ सौ अठानवे से लेकर, ऐसा माना जाता है जो महमूद गजनवी थे इंडिया पर टोटल सत्रह बार आक्रमण किए थे। इंडिया पर टोटल सत्रह बार आक्रमण किए थे। नौ सौ अट्ठानवे से लेकर एक हज़ार तीस ईस्वी तक इन्होंने टोटल सत्रह आक्रमण किए थे। Sultan Mahmud of Ghazni led about seventeen expeditions to India to enrich himself by taking away the wealth from India. तो ये क्या करते थे, ऐसा माना जाता है कि सेवनटीन एक्सपेडिशन किए, सत्रह बार आक्रमण किए टू इंडिया में। क्यों किया इन्होंने? अपने आप को धनवान बनाने के लिए, एनरिच करने के लिए। उनको क्या करते थे, वो धन लूट कर अपने देश में ले जाते थे फ्रॉम इंडिया, इंडिया से। In one thousand and twenty five A D he attacked and raided the most celebrated Hindu temple of Somnath. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सोमनाथ पर आक्रमण किसने किया था? सोमनाथ मंदिर था हिंदू का, बहुत फेमस टेम्पल था सोमनाथ मंदिर। तो यहाँ पर एक, एक हज़ार पच्चीस एडी में महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था, ठीक है। That lies on the coast in the extreme south of Kathiawar. ये कहाँ पर पड़ता है? काठियावाड़ के साउथ में। The temple was destroyed in one thousand twenty six AD. फिर इस टेम्पल को तोड़ दिया गया, डिस्ट्रॉय कर दिया गया एक हज़ार छब्बीस एडी में। नेक्स्ट है सेकंड तुर्क इन्वेजन। अब दूसरी बार तुर्कों ने फिर आक्रमण किया मोहम्मद गोरी ने। मोहम्मद गोरी ने किस पर आक्रमण किया? इंडिया पर। Mohammad Ghori invaded India and laid the foundation of the Muslim dominion. फिर मोहम्मद गोरी ने इंडिया, ये इनसे पहले जितने भी आक्रमण होते रहे ना, ये क्या करते थे, इंडिया पर आक्रमण करते, यहाँ से धन लूटते और अपने देश में चले जाते। लेकिन मोहम्मद गोरी ने क्या किया, यहीं पर अपनी सत्ता स्थापित करने की सबसे पहली बार कोशिश की थी, ठीक है। मुस्लिम डोमिनियन इन इंडिया, कि इंडिया में मुस्लिमों का बाहुल्य बनाया जाए, मुस्लिमों का प्रभुत्व स्थापित किया जाए। He may be considered the founder of Muslim rule in India. इनको ही इंडिया में फाउंडर ऑफ मुस्लिम रूल माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है reason for the success of Turks in India. अब क्या कारण रहा कि तुर्की थे जो वो इंडिया में सक्सेस हुए, यहाँ पर अपनी सत्ता स्थापित करने में ही वो कामयाब हुए, क्यों हुआ ऐसा? फर्स्ट रीजन है Rajputas lacked unity and organisation and were divided by rivalries. जो राजपूत थे ना, नॉर्थ इंडिया में राजपूत शासन कर रहे थे, राजपूतों के पास बहुत कम यूनिटी थी, उनकी एकता में कमी थी और उनकी ऑर्गेनाइजेशन थी ना वो भी अच्छी नहीं थी, एंड वो डिवाइड कर दिए गए थे राइवलरीज के द्वारा। राइवलरीज होते हैं जो आक्रमणकारी होते हैं, दुश्मन होते हैं उनके, उनके द्वारा वो डिवाइड कर दिए गए थे। There was no central government. अब राजपूतों की सेंट्रल गवर्नमेंट भी नहीं थी, उनकी जो गवर्नमेंट थी वो डिसेंट्रलाइज थी, हमने पढ़ा था। थर्ड है the Rajputa kingdom were small and scattered. जो राजपूता किंगडम था ना वो बहुत छोटा था लेकिन स्कैटर्ड, फैला हुआ था, ठीक है। कुछ कुछ बहुत कम था लेकिन अलग-अलग जगहों पर फैला हुआ था, इसलिए वो जितने भी आक्रमण हुए उनका अच्छे से सामना नहीं कर पाए।
फोर्थ है the Turks were better organise. जो तुर्क के थे ना जिन्होंने आक्रमण किया, उनकी मिलिट्री वगैरह बहुत ऑर्गेनाइज होती थी and took advantage of the lack of mutual cooperation among the Rajputas. इन्होंने ना जो राजपूतों के बीच में बहुत कम कोऑपरेशन था ना, सहयोग बहुत कम था आपस में, उसका इन्होंने फ़ायदा उठाया और इन पर आक्रमण करके यहाँ पर, अ, मुस्लिम रूल स्थापित कर दिया। इसके बाद देखिए दिल्ली सल्तनत, द दिल्ली सल्तनत, दिल्ली सल्तनत का टाइम पीरियड था 1206 से लेकर 1526 AD. Muhammad Ghori's conquest became the nucleus of a new political entity in India, the Delhi Sultanate. ठीक है, जो मोहम्मद गोरी का आक्रमण था ना, उसने क्या किया, जो ये न्यूक्लियस था, मतलब न्यूक्लियस क्या होता था, एक केंद्र बना दिया दिल्ली सल्तनत को, मतलब एक, उम, nucleus of a new political entity, मतलब एक नई पॉलिटिकल राजनीतिक जो चीज़ थी ना वो एक न-, अलग बना दी द दिल्ली सल्तनत, न्यूक्लियस बना दिया दिल्ली को। ठीक है, दिल्ली सल्तनत को पॉलिटी का न्यूक्लियस बना दिया गया। This period can be divided into five distinct period. इस पीरियड को पाँच पीरियड में डिवाइड करके पढ़ते हैं हम कि भाई इसमें पाँच डायनेस्टीज आई थी। तो देखिए सबसे पहले आई द स्लेव डायनेस्टी, गुलाम वंश। स्लेव डायनेस्टी को बोलते हैं गुलाम वंश, 1206 से लेकर 90 एडी। नेक्स्ट आई खिलजी डायनेस्टी, 1290 से लेकर 1320 एडी। नेक्स्ट आई तुगलक डायनेस्टी, 1320 से लेकर 1414 एडी। नेक्स्ट आई द सैयद डायनेस्टी, 1414 से लेकर 51 एडी। द लोधी डायनेस्टी 1451 से लेकर 1526 एडी। तो आपको ना देखिए ये क्रम भी याद रखना है। सबसे पहले आई slave dynasty, Khilji dynasty, then Tughlaq dynasty, then Sayyid dynasty, then Lodhi dynasty. तो इसके लिए एक ना कोड वर्ड है, आप उसको याद कर लो, उससे ही आपको ये सब इनकी क्रॉनिकल ऑर्डर याद हो जाएगा। क्या है? जीके तुम्हारी सबसे लंबी, जीके तुम्हारी सबसे लंबी, मतलब दिल्ली सल्तनत के डायनेस्टीज को याद करने का ये एक ऑर्डर है। जी के, जी से बनता है गुलाम वंश, मतलब स्लेव डायनेस्टी। क्या बनता है? गुलाम वंश, मतलब स्लेव डायनेस्टी। के से क्या बनता है? खिलजी डायनेस्टी। तुमसे क्या बनता है? तुगलक डायनेस्टी। तुम्हारी सबसे, सबसे क्या बनता है? सैयद डायनेस्टी। लंबी, लंबी से लोधी डायनेस्टी। ठीक है, तो जीके तुम्हारी सबसे लंबी, ये इसे आप इसके क्रॉनिकल ऑर्डर को याद कर सकते हैं। नेक्स्ट आती है, सबसे पहले कौन सी आई? द स्लेव डायनेस्टी, मतलब गुलाम वंश। ठीक है, जी के मतलब जी से गुलाम वंश, 1206 से लेकर 90 एडी तक। सबसे पहले आए कुतुबुद्दीन ऐबक। सबसे पहले कौन आए? Qutubuddin Aibak, a Turkish slave by origin. जो ये कुतुबुद्दीन ऐबक थे ना, तुर्की दास थे, ये टर्किश स्लेव थे, मतलब दास थे।
He was purchased by Mohammad Ghori. Qutubuddin Aibak को किसने परचेज कर लिया था? मोहम्मद गौरी ने। Who later made him his governor, और मोहम्मद गौरी ने उसको खरीद कर अपना गवर्नर बना दिया था। After the death of Ghori, जब गौरी की डेथ हो गई तो Aibak became the master of Hindustan. Aibak पूरे हिंदुस्तान का मास्टर बन गया and founded the Slave dynasty in 1206 AD. और इसने किसको, स्लेव डायनेस्टी को फाउंड किया 1206 एडी में। For his generosity he was given the title of Lakh Bakhsh, giver of lakhs. इनको कि, किसका टाइटल दिया गया? लाख बख्श का, मतलब गिवर ऑफ लाख्स। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कुतुबुद्दीन ऐबक को किसका टाइटल दिया गया था? लाख बख्श का। या लाख बख्श किसको बोला जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को। स्लेव डायनेस्टी की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। ये कौन था? बाय ओरिजिन आ जाए, ये टर्किश स्लेव था। बाद में इसको किसने परचेज किया था? मोहम्मद गौरी ने। नेक्स्ट है he died in 1210 while playing Chogan और पोलो। इनकी डेथ हो गई थी कब? ये चौगान या पोलो खेल रहे थे उस टाइम इनकी डेथ हो गई थी 1210 एडी में। ही कंस्ट्रक्टेड टू मॉस्कोज, इन्होंने, इन्होंने टू मॉस्को बनवाई, मतलब टू, दो मस्जिदें बनवाई। कौन कौन सी? कुवैतुल इस्लाम एट दिल्ली, दिल्ली में कुवैत उल इस्लाम एंड अढ़ाई दिन का झोपड़ा एट अजमेर, और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा। He also began the construction of Qutub Minar, इन्होंने कुतुब मीनार की कंस्ट्रक्शन भी शुरू करवाई थी, लेकिन इनके टाइम में पूरी नहीं हो पाई थी। In the honour of famous Sufi sant Khwaja Qutubuddin Bakhtiyar Kaki, जो ये कुतुब मीनार इन्होंने शुरू करवाई थी, ये किसके, किसके याद में या किसको ऑनर करने के लिए? एक सूफी संत थे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कुतुब मीनार ने, ये हम कई बार ये सोच लेते हैं कुतुब मीनार किसकी याद में, कुतुबुद्दीन ऐबक की याद में, लेकिन नहीं, कुतुब मीनार को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाना शुरू किया था, लेकिन किसके याद में? ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में। नेक्स्ट है Aibak was a great patron of learning and patronised writer. Aibak थे ना, वो बहुत ग्रेट पैटर्न किंग थे, इनको बहुत ज़्यादा सीखने का या इनको संरक्षण देते थे ये राइटर्स को। इन्होंने कई राइटर्स को संरक्षण भी दिया क्योंकि ये बहुत ग्रेट पैटर्न ऑफ लर्निंग थे, इनको सीखने का या फिर साहित्य का बहुत ज़्यादा शौक था, इसलिए ये कुछ, अ, जो राइटर थे उनको संरक्षण देते थे। कौन कौन से को दिया इन्होंने संरक्षण? हसन उन निज़ामी, हसन उन निज़ामी ऑथर ऑफ ताजुल मासिर, ताजुल मासिर के एक ऑथर थे हसन उन निज़ामी, इनको संरक्षण दिया। एंड फखरुद्दीन, फखरुद्दीन ऑथर ऑफ किसके, फखरुद्दीन किसके ऑथर थे? तारीख मुबारक शाही, तारीख मुबारक शाही, ठीक है। तो देखिए ये हमारे कुतुबुद्दीन ऐबक हो गई। नेक्स्ट है शमसुद्दीन इल्तुतमिश, शमसुद्दीन इल्तुतमिश। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद जो शासक आए ना वो कौन थे? इल्तुतमिश। इनको इल्तुतमिश भी कहा जाता है। He was a slave of Qutubuddin Aibak. ये किसके दास थे? कुतुबुद्दीन ऐबक के दास थे। And occupied the throne of Delhi in 1211 after deposing Aram Bakhsh. Aram Bakhsh, Aram Bakhsh को 1211 एडी में इन्होंने हटाकर खुद को सिंहासन पर बिठा दिया था। किसने? इल्तुतमिश ने। ये किसके दास थे? कुतुबुद्दीन ऐबक के दास थे। He was a very capable ruler and is regarded as the real founder of Delhi Sultanate. वो बहुत कैपेबल रूलर थे और ऐसा माना जाता है वो रियल फाउंडर थे दिल्ली सल्तनत के। He made Delhi the capital in place of Lahore. पहले लाहौर होती थी इनकी राजधानी, स्लेव डायनेस्टी की राजधानी पहले लाहौर होती थी, लेकिन इन्होंने दिल्ली को कैपिटल बना दिया। किसने? इल्तुतमिश ने। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि दिल्ली को सबसे पहले राजधानी किसने बनवाया था? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट है he saved Delhi Sultanate, he saved Delhi Sultanate from the wrath of Changez Khan the Mongol leader by refusing shelter to Khwarizm Shah whom Changez was chasing. इन्होंने ना दिल्ली सल्तनत को बचाया था। किसके क्रोध से? रैथ होता है क्रोध। किसके क्रोध से? चंगेज़ खां के क्रोध से। ठीक है, चंगेज़ खां कौन थे? मंगोल लीडर थे। इनको by refusing shelter to Khwarizm Shah, कैसे बचाया था इन्होंने चंगेज़ खां खान के क्रोध से? इन्होंने ना जो ख्वारिज्म शाह थे ना, इसको शरण देने से मना कर दिया था। हुम चंगेज़ वाज चेजिंग, ख्वारिज्म शाह के पीछे चंगेज़ खां पड़ा हुआ था उसको मारने के लिए, तो ये भागता भागता ना यहाँ दिल्ली सल्तनत में आया इल्तुतमिश के पास कि मुझे शरण दे दो। लेकिन इल्तुतमिश को जब पता चला चंगेज़ खान इनका पीछा कर रहा है, तो इन्होंने मना कर दिया कि क्योंकि चंगेज़ खान बहुत ही ज़्यादा पावरफुल शासक होते थे उस टाइम पे। नेक्स्ट है he introduce the silver coins taka and the copper coin jital. इन्होंने क्या इंट्रोड्यूस किया? एक सिल्वर कॉइन, सिल्वर कॉइन को बोलते हैं टका एंड कॉपर कॉइन को जीतल। तो ये आ सकता है जीतल किसको बोलते हैं? कॉपर कॉइन को, एंड टका किसको बोलते हैं? सिल्वर कॉइन को। तो इन्होंने ये इंट्रोड्यूस किए। ही ऑर्गेनाइज द इक्ता सिस्टम, इन्होंने इक्ता सिस्टम को ऑर्गेनाइज किया। इक्ता सिस्टम क्या होता है? कि रिवेन्यू टैक्स क्रिएट या टैक्स सिस्टम बोल लो या रिवेन्यू सिस्टम बोल लो, तो इन्होंने इक्ता सिस्टम शुरू किया था। And introduce the reforms in civil administration, और इन्होंने सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म किए। जो ये इक्ता सिस्टम है ना, ये किसने हटा दिया था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी आते हैं बाद में, उन्होंने इसको हटा दिया था इक्ता सिस्टम को। ठीक है, शुरू करवाया इल्तुतमिश ने और हटा किसने दिया? अलाउद्दीन खिलजी ने।
Which was new centrally paid and recruited. बाद में इन्होंने सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन और आर्मी में रिफॉर्म्स कर दिए और वो अब सेंट्रली पेड एंड रिक्रूटेड होते थे, मतलब अब सेंट्रलाइज सिस्टम की, अ, सेंट्रलाइज सिस्टम हो गया मतलब एडमिनिस्ट्रेशन का। नेक्स्ट है he set up an official nobility of slaves known as Chahalgani या चालीसा ग्रुप ऑफ 40। इन्होंने ना दासों के लिए एक ऑफिशियल, अ, नोबिलिटी बना दिया, ठीक है, उसको बोलते हैं चहलगानी या चालीसा। ये 40 का ग्रुप होता था। तो इन्होंने दासों के लिए भी एक ऑफिशियल नोबिलिटी का निर्माण कर दिया था। He completed the construction of Qutub Minar. देखो इसमें ये जो चहलगानी वाला है ना या चालीसा, ये क्वेश्चन बहुत बार कई बार एग्जाम में पूछा गया है। चहलगानी किससे संबंधित है, ऐसे पू-, बोल देते हैं 40 घोड़ों का एक समूह होता था, ठीक है, लेकिन ये 40 दासों का समूह होता था। किसका? 40 दासों का समूह होता था। He completed the construction of Qutub Minar which was started by Aibak. इन्होंने कुतुब मीनार की कंस्ट्रक्शन को कंप्लीट करवाया, जो किसने शुरू करवाया था? ऐबक ने। किसकी याद में? एक सूफी संत होते थे, कौन? ख्वाजा, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। नेक्स्ट है ही पैट्रनाइज मिनाज उज सिराज ऑथर ऑफ तबाकत ए नासिरी। इन्होंने किसको संरक्षण प्रदान किया? मिन्हाज उस सिराज को। ये किसके ऑथर थे? इन्होंने क्या लिखा था? तबाकत ए नासिरी, तबाकत ए नासिरी। देखो अब नेक्स्ट आए, इसके बाद आते हैं रुकनुद्दीन। देखो रुकनुद्दीन, इल्तुतमिश के बाद कौन आए? रुकनुद्दीन। रुकनुद्दीन 1236 एडी में। He was a son of Iltutmish, ये उल्तु-, इल्तुतमिश के बेटे थे। And was crowned by her mother Shah Turkan. और ये किसने क्राउंड किए, किसने इनको सिंहासन पर बिठाया? इनकी माँ ने, शाह तुर्कान ने। After death of Iltutmish, Iltutmish की डेथ के बाद। He was deposed by Razia, फिर बाद में रजिया ने इनको हटा दिया। डॉटर ऑफ इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान कौन थी? इल्तुतमिश की डॉटर थी। रजिया सुल्तान पहली मुस्लिम और इकलौती ऐसी महिला थी जिन्होंने इंडिया पर शासन किया था। When he saw, when he was out of capital to curb a rebellion in Awadh against him. जब वो रुकनुद्दीन अवध गए हुए थे ना एक युद्ध में, तो रजिया वहाँ के सिंहासन पर बैठ गई। वैसे इल्तुतमिश ने ना रजिया को ही अपॉइंट किया था कि मेरे बाद मेरी बेटी रजिया ही, अ, क्राउंड होगी, लेकिन उनकी माँ या उनकी माँ थी जो शाह तुर्कान और कुछ बड़े-बड़े आदमी थे नोबल्स वगैरह, उन्होंने रुकनुद्दीन को सिंहासन पर बैठा दिया था, लेकिन बाद में रजिया सुल्तान ने उनको हटा दिया। नेक्स्ट है, इसको कुछ ही टाइम के लिए बैठा था ये, इसको बाद में रजिया सुल्तान ने हटा दिया था। नेक्स्ट आती है रजिया सुल्तान 1236 से लेकर 40 एडी।
Though Iltutmish has nominated his daughter Razia as the successor, the nobles placed Ruknuddin Firoz on the throne. Iltutmish ने तो किसको नॉमिनेट किया था? अपनी बेटी रजिया को उसकी सक्सेसर के रूप में। लेकिन नोबल्स वगैरह थे जो बड़े-बड़े ये लोग थे, इन्होंने क्या किया, रुकनुद्दीन फिरोज को शासन पर बिठा दिया, शासक बना दिया। However Razia got rid of Ruknuddin and ascended the throne. बाद में रजिया ने रुकनुद्दीन को हटा दिया और खुद सिंहासन पर बैठ गई। She was the first and only Muslim lady who ever ruled India. वो पहली और ओनली मुस्लिम लेडी थी जिन्होंने इंडिया पर रूल किया। She was popular among the people. लोग तो उसको पसंद करते थे, but was not acceptable to the nobles and theologians. जो लेकिन जो नोबल्स लोग थे, विद्वान लोग थे और धर्मशास्त्री लोग थे ना, वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते थे। वो ये बोलते थे हम एक औरत को अपना शासक नहीं स्वीकार करेंगे, ठीक है। She further offend the nobles. फिर भी वो क्या करती थी, उन, उनका ऑफेंड किया नोबल्स का, by her preference for an Abyssinian slave Yaqut. उसने बाद में ना एक अबेसियन था, एक दास होता था याकूत, उसको प्रेफरेंस दी थी, ठीक है। तो इससे भी वो लोग बहुत चिढ़ गए थे। Soon after her accession, the governors of Multan, Badaun, Hansi and Lahore, ठीक है, उसके एक्सेशन के बाद कुछ ही टाइम के बाद जो गवर्नर थे कहाँ कहाँ के, Multan, Badaun, Hansi and Lahore, openly revolted against her, उसके अगेंस्ट युद्ध छेड़ दिया। कहाँ, किस किस ने, मुल्तान, बदायूं, हांसी एंड लाहौर के शासकों ने। There was a serious rebellion in Bathinda, और भटिंडा में उन सब के बीच में एक बहुत सीरियस रिबेल हुआ, बहुत भयंकर युद्ध हुआ। Altunia governor of Bathinda, Altunia कौन था, गवर्नर ऑफ भटिंडा था, भटिंडा में जहाँ पर युद्ध हो रहा था। Refuse to accept suzerainty, suzerainty होता है उनकी सत्ता स्वीकार नहीं की। अल्तुनिया भटिंडा के जो गवर्नर थे उन्होंने रजिया की जो सुजरेनिटी थी, उनकी सत्ता थी, स्वीकार नहीं की। Razia accompanied by Yaqut marched against Altunia. बाद में रजिया को किसने, अल्तुनिया अकम्पनेड मतलब रजिया ने याकूत की सहायता ली और किसके अगेंस्ट मार्च कर दिया, अल्तुनिया के खिलाफ। फिर उसने अल्तुनिया पर आक्रमण कर दिया याकूत के साथ मिलकर। However Altunia got got Yaqut murder, फिर उस युद्ध में अल्तुनिया ने याकूत को मार दिया एंड इम्प्रिजन्ड रजिया, और रजिया को जेल में डाल दिया। Subsequently Razia married Altunia and both of them marched towards Delhi. फिर रजिया ने क्या किया, अल्तुनिया से शादी कर ली एंड बोथ ऑफ देम, और फिर वो दोनों दिल्ली की तरफ कूच कर गए, मतलब दिल्ली की तरफ बढ़ गए।
अब दिल्ली पर आक्रमण करने के लिए। In 1240 AD Razia became the victim of a conspiracy and was assassinated near Kaithal. 1240 AD में क्या हुआ, रजिया सुल्तान थी ना वो एक कॉन्स्पिरेसी मतलब एक शिकार, एक घटना का शिकार हो गई और उस पर किसी ने अटैक कर दिया और उसको वहाँ पर मार दिया। असैसिनेटेड नियर कहाँ पर, कैथल हरियाणा में मारा गया था। तो रजिया सुल्तान का मकबरा भी बनाया गया है यहाँ कैथल हरियाणा में। ये क्वेश्चन कई बार आता है, रजिया सुल्तान की मृत्यु कब हुई, 1240 एडी में, कहाँ पर मारी गई वो, कैथल हरियाणा में। उसकी शादी किसके साथ हुई थी, अल्तुनिया के साथ। ठीक है, उनकी मृत्यु के बाद आते हैं बहराम शाह। बहराम शाह 1240 से 42 एडी में। After Razia Iltutmish third son. ये बहराम शाह कौन थे, इल्तुतमिश के थर्ड सन थे। Behram Shah was put on the throne by the powerful Turkish council Chalisa. जो पावरफुल टर्किश काउंसिल होती थी ना चालीसा, उसके द्वारा रजिया के स्थान पर इल्तुतमिश के तीसरे बेटे बहराम शाह को शासक बना दिया गया। He was considered only as the de jure ruler. उनको ना सिर्फ डी जूरी रूलर माना जाता था, मतलब सिर्फ विधायी शासक माना जाता था, असली असली काम वो नहीं करते थे। While Nayab e Mamlakat the regent was the de facto ruler. तो ये एक पद था, एक होते थे नायब ए ममलाकत the regent, ये डी फैक्टो रूलर थे, मतलब वास्तविक शासक यही थे। तो ये वर्ड आ सकते हैं, डी फैक्टो रूलर का क्या मतलब है और डी जूरी रूलर का क्या मतलब है। डी फैक्टो रूलर होता है वास्तविक शासक और डी जूरी रूलर होता है विधायी शासक केवल। Behram Shah lost his life after his failed attempt to assert his authority once on the throne. Behram Shah ने ना, बहराम शाह फिर की डेथ होगी, लोस्ट कर दी अपनी लाइफ जब उन्होंने वो फेल हो गए, कहाँ पर अपनी अथॉरिटी को अच्छे से चला नहीं पाए और उन वो मतलब उन्होंने अपनी लाइफ को खो दिया। नेक्स्ट आए मसूद शाह। मसूद शाह कब आए, 1242 से 1246 ईस्वी में। He was a son of Ruknuddin. अब ये रुकनुद्दीन का बेटा था, रुकनुद्दीन इल्तुतमिश का जो बेटा था वो। But was deposed after Balban, लेकिन बलबन ने इसको हटा दिया। And Nasiruddin Muhammad mother Mallika e Jahan, Mallika e Jahan conspired against him. और नसीरुद्दीन बलबन और नसीरुद्दीन मोहम्मद मदर थी, उसने मल्लिका ए जहां, उसने उसके अगेंस्ट कॉन्स्पायर कर दिया, मतलब युद्ध कर दिया। And established Nasiruddin Muhammad as the new sultan, और नसीरुद्दीन मोहम्मद को नया सुल्तान घोषित कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं नसीरुद्दीन मोहम्मद। इनका कुछ ज़्यादा वो नहीं रहा, शासन इन्होंने 20 सालों तक किया देखो, लेकिन इनका ज़्यादा नसीरुद्दीन मोहम्मद 1246 से लेकर 66। He was the son of Iltutmish and was known as the Darwasi Darweshi king as he was very pious and noble, जो कि बहुत पायस एंड नोबल होते थे, बहुत ही मतलब बहुत ही नोबल, बिल्कुल ही क्या बोलते हैं नोबल को, मतलब बिल्कुल ही शांत स्वभाव के थे। ही डाइड इन 1266 और इनकी मृत्यु हो गई। ये भी इल्तुतमिश के बेटे ही थे। नेक्स्ट आते हैं ग्यासुद्दीन बलबन। ग्यासुद्दीन बलबन 1266 से लेकर 87 एडी तक। Balban ascended the throne in 1266 में। He broke the power of Chalisa, इन्होंने चालीसा की पावर को तोड़ दिया जो किसने स्थापित की थी? इल्तुतमिश ने। And restored the prestige of the crown. That was his greatest contribution toward the stability of the Sultanate. सल्तनत को स्थापित करने के लिए ना, सल्तनत को स्टेबल करने के लिए इन्होंने चालीसा की पावर को तोड़ दिया। To keep himself well informed Balban appointed spies. अपने आप को बहुत ज़्यादा हर चीज़ के बारे में जानकारी रखने के लिए ना बलबन ने क्या किया, स्पाइज अपॉइंट किए, मतलब जासूस अपॉइंट कर लिए। He created a new, he created a strong centralized army to deal with internal disturbances and to check Mongols who were posing a serious danger to Delhi Sultanate. इन्होंने फिर ना एक स्ट्रॉन्ग सेंट्रलाइज्ड आर्मी क्रिएट करी, मतलब सेंट्रलाइजेशन सिस्टम शुरू कर दिया to deal with the internal disturbance, कि भाई इन जो इंटरनल डिस्टर्बेंस हो रही है ना उसे डील करने के लिए, और मंगोल और मंगोलों को, मंगोलों के बारे में पता रखने के लिए, क्योंकि मंगोल थे ना जो उनके लिए बहुत डेंजर थे, ठीक है, पहले भी जो मंगोल थे उसने आक्रमण किया था इन पर। He establish the military department Diwan e Arz. तो जो ये थे ही इन्होंने एक मिलिट्री डिपार्टमेंट इस्टेब्लिश किया, उसको क्या बोलते हैं, दीवान ए अर्ज। तो ये क्वेश्चन आ सकता है दीवान ए अर्ज का मतलब क्या है, तो ये मिलिट्री डिपार्टमेंट है। क्या है? Military department. नेक्स्ट है the Persian court model influenced Balban's conception of kingship. He took up the title of Zille Ilahi, मतलब शैडो ऑफ गॉड। तो जो इनको बलबन को ना ये क्वेश्चन आता है, जिल्ले इलाही का टाइटल किसको दिया गया? बलबन को। जिल्ले इलाही का मतलब क्या है? शैडो ऑफ गॉड, भगवान की छाया। नेक्स्ट है ही इंट्रोड्यूस्ड सिजदा, इन्होंने सिजदा इंट्रोड्यूस किया। सिजदा क्या होता है? प्रोस्टेरेशन बिफोर द मोनार्क्स, मतलब मोनार्क जो बुद्धिस्ट मॉन्क वगैरह होते हैं ना, या फिर जो भी मोनार्क होते हैं, संत होते हैं, उनके सामने साष्टांग प्रणाम करना, लेट कर उनके साष्टांग प्रणाम करना। एंड पेबोस, इन्होंने सिजदा और पेबोस दो चीज़ें इंट्रोड्यूस करी थी। पेबोस क्या होता है? Kissing the feet of monarchs, monarch होते हैं जो संत होते हैं उनके पैरों पर किस करना, as the normal forms of salutation. ये दोनों है ना जो सैल्यूट करने की, किसी को, किसी को नमस्कार करने की बहुत ही नॉर्मल फॉर्म है। तो सिज, ये क्वेश्चन आ सकता है सिजदा और पैबोस किसने इंट्रोड्यूस किए थे? बलबन ने। किसने इंट्रोड्यूस किए थे? बलबन ने। देखिए नेक्स्ट है he destroyed the, he destroyed the Mewati Rajput Briganjay in the Doab, इन्होंने जो मेवाती राजपूत थे ब्रिगांजे, इनको डिस्ट्रॉय कर दिया। Where forests were cut and forts built, जहाँ पर जंगल को काट कर किले बनाए गए थे, ठीक है। वहाँ पर दोआब, दोआब क्या होता है, मतलब जो नदियों के बीच का क्षेत्र होता है, वहाँ पर वो जंगल, घने जंगल होते हैं, तो उन सबको काट कर किले बनाए गए थे, ठीक है। सेकेंड है, in the in his last days he overlooked the Sultanate affairs due to the death of his eldest and the most loving son Muhammad. इन उसके जो लास्ट डेज में उसने देखा जो सल्तनत थी ना, ये जो स्लेव डायनेस्टी थी, ये बिल्कुल उसकी मतलब ख़त्म होने की तरफ जा रही थी। क्यों? क्योंकि जो उसका एल्डेस्ट, उसका बड़ा बेटा था और मोस्ट लविंग सन था ना, वो मोहम्मद, वो मारा गया था, ठीक है। तो उसके बाद ना बलबन बिल्कुल टूट चुका था, वो अपनी सत, अपने शासन की तरफ ध्यान ही नहीं दे पा रहा था। And rebellion by his closest and most loved slave, और जो उसी का ही जो बहुत ही प्यारा, जो उसको बहुत ही ज़्यादा मानता था और उसका जो बहुत ही प्यारा स्लेव था, दास था, उसी ने उसके ऊपर आक्रमण कर दिया। तुगरिल, उसका जो वो स्लेव था तुगरिल, उसी ने उसके ऊपर आक्रमण कर दिया। Muhammad died fighting the Mongolians in 1285। Muhammad मारा गया जब वो मंगोलों के खिलाफ लड़ रहा था 1285 में। While Tughril was captured and beheaded, और तुगरिल को मंगोलों ने पकड़ लिया और उसको, उसका सिर काट दिया था, ठीक है। नेक्स्ट है कैकुबाद। कैकुबाद 1287 से लेकर 90 तक। द एक ग्रैंड सन ऑफ बलबन, बलबन का जो ग्रैंड सन था, पोता था Kaiqubad, was seated on the throne. उनका बेटा तो मार दिया गया था ना, उनका बेटा था जो मोहम्मद, वो मार दिया गया था, लेकिन उनका पोता था Kaiqubad was seated on the throne, वो सिंहासन पर बैठा बाय फखरुद्दीन। किसने बिठाया उसको सिंहासन पर? फखरुद्दीन। फखरुद्दीन कौन था? The Kotwal of Delhi, ये दिल्ली का कोतवाल था। Who assumed high political authority during the last days of Balban. इसने ना बहुत ज़्यादा इसको हाई पॉलिटिकल अथॉरिटी थी, इसको बहुत ज़्यादा राजनीति में ना बहुत ज़्यादा पावर दे रखी थी। किसने? बलबन ने। But Kaiqubad was killed by the Khilji family. फिर कैकुबाद को किसने मार दिया? खिलजी फैमिली ने। Which saw the end of slave dynasty. इसके बाद था ना कैकुबाद की मृत्यु के बाद तो स्लेव डायनेस्टी बिल्कुल ख़त्म ही हो गई। And beginning of Khilji dynasty at Delhi throne, और फिर खिलजी डायनेस्टी की स्थापना हो गई दिल्ली के सिंहासन पर, ठीक है। तो ऐसे करके हमारी जो स्लेव डायनेस्टी थी वो कंप्लीट हुई। उसके बाद आती है खिलजी डायनेस्टी। देखो जी के तुम्हारी, जी के, जी के, जी से गुलाम वंश, के से खिलजी वंश। अब क्या आता है? खिलजी वंश। तो एक बार देख लो, स्लेव डायनेस्टी मतलब गुलाम वंश में सबसे पहले आए कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके बाद आए इल्तुतमिश, उसके बाद आए रुकनुद्दीन फिरोज, उसके बाद रजिया सुल्तान, उसके बाद बहराम शाह, उसके बाद मसूद शाह, उसके बाद नसीरुद्दीन मोहम्मद, फिर ग्यासुद्दीन बलबन एंड then Kaikubad. ठीक है, तो आप इनको ना क्रॉनिकल ऑर्डर में याद रखना। स्लेव डायनेस्टी की स्थापना किसने करी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। उसके बाद इल्तुतमिश आए, इसमें रजिया सुल्तान बहुत इंपॉर्टेंट मानी जाती है, बलबन बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, बहराम शाह भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो आप इन सबको याद कर लेना, ठीक।